तंगर्शों से होकर जाने वाले रास्ते एकसर बड़ी खुबसूरत मन्जिलों तक पहुँ जाया करते हैं और उपर वाला किसी को भी उतना ही कष्ट देता है, उतनी ही चनौतियां देता है जिन से वो जीत सकने की शम्ता रखता है और इसी वीटियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें माई एफम का यूट्यूब चानल और दबाएं बेल आइकोन कि आप ऐसा क्यों करा, आपने मेरे साथ, कि मैं लगातार प्रयास कर रहा हूँ उतनी प्रयासों पर किसी को बहुत जल्दी नतीजे मिल जाते हैं और मेरे प्रयासों के नतीजे ही नहीं दे रहें ऐसा क्यों इश्वर ने मुस्कुरा के कहा, कि अपने आसपास रज़र घुमा कर देखो, तुम्हें घास और बास दोनों नज़र आ रहें उसने देखा हाँ, नीचे घास थी और उचा बास भी था इश्वर ने बताया कि मैंने ये दोनों ही बीज एक साथ बोई थे और दोनों की एक सी देखभाल की थी, एक सा पानी दिया, एक से मौसम उन दोनों के लिए थे एक सा सूरे का प्रकाश उन तक पहुचा, मगर बोने के कुछ दिन बाद ही घास तो जमीन से पीक कर बाहर आ गए लेकिन पहले साल में बास के बीज में से बाहर कुछ भी ने निकला, लेकिन मैंने उसे छोड़ने ही दिया, उसकी देखभाल में लगातार करता रहा दूसरे साल भी बास के बीज में से कुछ बाहर ने आया, मगर मैं उसकी देखभाल करता रहा चौते साल एक छोटा सा पीका फूटा और बस क्या था च्छे महीने में वो सीधे सौ फेट उचा हो गया शुरू के तीन साल बास ने जमीन के अंदर अपनी जड़ों को मजबूत करने में लगाये थे जिन जड़ों की वज़ा से आज वो इतना उचा होकर सर उठा कर खड़ा हुआ है और इश्वर ने का कि समय चाहे कितना भी लग रहा हो ये ध्यान रखना कि मैं किसी की भी देखभाल करना नहीं छोड़ता जैसे मैंने उस मास को नहीं छोड़ा मैं अपने किसी भी जीव को दुनिया में यूही नहीं छोड़ देता आपको ये लग सकता है कि आपको समय लग रहा है लेकिन जो समय आप खुद को तयार करने में देते हैं तो वो समय आपके ही काम आता है इश्वन ने साथ में भी बोला कि मैं किसी को भी उतनी ही चुनोतियां देता हूँ जिससे वो जीत सकने की जिससे आगे बढ़ने की वो शमता रखते हैं अगर आपको लग रहा है कि लाइफ में बहुत सारे कश्ट हैं तो ये समझ लीजे कि इश्वन ने आपको चुना है क्योंकि आप उन शमताओं के साथ इस दुनिया में आए हैं कि आप उन कश्टों को मात दे सकते हैं उनसे आगे निकल सकते हैं और कश्ट से आगे बढ़कर ग्वांस की तरह उचे उठकर खड़े हो सकते हैं एक चोटी से जोपडी को बनने में जहां ख़ुछ दिल लगते है वहां एक भव इमारत को बनने में कई साल लग जाते हैं तो अगर आपको लगता है कि आपको नतीजे मिलने में समय ज़्यादा लग रहा है उम्मीश से ज जादा लग रहा है तो कभी निराश मत होई है तयार रहिए कि आपके लिए कुछ बहतरीन नतीजे हैं जो इंतिजार कर रहे हैं तो बस मुस्कुराइए और अपने प्रयात्नों प्रयासों में कोई कमी मत छोड़िए आप जिस मंजिल तक महशना चाहते हैं उसकी तरफ अपन यूट्यूब चैनल याद रखिए अगर आपको अच्छा सुन रहे हैं तो माई एफेम सुन रहे हैं चलो आज कुछ अच्छा सुनते हैं